नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं O M G Bihari. Bihar Jharkhand की खबरों के लिए O M G Bihari subscribe करें। बिहार में दूसरे राज्यों से फंसे श्रमिक और मजदूरों को लाने का काम तेजी से चल रहा है या वे खुद आ रहे हैं। गुरुवार को चंडीगढ़, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश आदि राज्यों से चौंतीस श्रमिक स्पेशल ट्रेन बिहार के विभिन्न स्टेशनों पर पहुंची। इन ट्रेनों में लगभग पचास हजार प्रवासी श्रमिक व अन्य लोगों को लाया गया है और उन्हें बसों के माध्यम से उनके गंतव्य तक पहुंचाया गया है। जी हां, आपने सही सुना, पचास हजार श्रमिक या मजदूर एक दिन में घर वापस आए हैं, बिहार आए हैं और अपने गांवों की ओर पलायन भी किए हैं बसों के द्वारा। गुरुवार को पचास हजार श्रमिक आए। उसके पहले बिहार में कुल 416 प्रवासी अभी तक पॉजिटिव मिले हैं। तो आप अनुमान लगा सकते हैं बिहार की अब क्या स्थिति होने जा रही है। बिहार में पचास हजार प्रवासी आ रहे हैं, बाहर से आ रहे हैं, संक्रमित जहां रेड जोन वाले राज्य हैं वहां से वापस आ रहे हैं, उनमें भी संक्रमण होने की आशंका बहुत ज़्यादा होगी। रास्ते में भी वे बहुत सारे के संपर्क में आए होंगे। तो ऐसे में बिहार अब बारूद के ढेर पे है, हमें सचेत होना होगा, सैंपलिंग और टेस्टिंग की संख्या बढ़ानी होगी, अन्यथा बिहार को संभालना मुश्किल होगा। ये तो उन लोगों की, उन प्रवासियों की बात है जो ट्रेनों से आ रहे हैं, जो हाईवेज़ पे पैदल किसी भी अपनी सवारी से आ रहे हैं, बसों से आ रहे हैं, जिनकी गणना नहीं हो पा रही है, वे खुद से अपने घर जा रहे हैं, कोई रोकने या टोकने वाला नहीं है, उनकी देखभाल तो करना दूर की बात है। इन ट्रेनों से प्रवासी उतर जाते हैं यदि पिछली स्टेशन पर ट्रेन रुकती है, क्योंकि वहां से वे क्वारंटीन सेंटर जाने से बच जाएंगे। इस अपडेट में इतना ही। बिहार झारखंड की खबरों के लिए O M G Bihari subscribe करें। स्वस्थ रहें, सतर्क रहें।